Indonesia के बांदा अचे राज्य में अवैध Rohingya मुस्लिम घुसपैठियों के खिलाफ लोगों का गुस्सा भड़क गया है। समुद्र के रास्ते नावों में भर भर कर लगातार देश में घुसपैठी कर रहे Rohingya मुसलमानों के खिलाफ यहां के छात्र छात्राओं ने एक बड़ा विरोध प्रदर्शन किया है। इस विरोध प्रदर्शन में विद्यार्थियों ने रोहिंग्यों को देश से बाहर निकालने की मांग की है। नमस्कार, मैं कोमल सिन्हा, आप देख रहे हैं news1today. इस मामले को लेकर सैकड़ों छात्र छात्राओं ने 27 दिसंबर 2023 को Indonesia के अचे राज्य की राजधानी बांडा अचेह में स्थित एक समुदाय केंद्र की इमारत पर धावा बोल दिया है। इस इमारत में म्यांमार और बांग्लादेश से घुसपैठ करके Indonesia में आए हुए हजारों Rohingya मुसलमान रह रहे हैं। प्रदर्शन करने वाले इन विद्यार्थियों ने हरी जैकेट पहनी हुई थी। छात्र छात्राओं ने इन घुसपैठी रोहिंग्यों के विरुद्ध नारे लगाए और उनके देश छोड़ने की बात कही। इसके बाद गुस्साए छात्र छात्राओं ने कुछ Rohingya को दो ट्रक में भरकर एक अन्य जगह भी शिफ्ट कर दिया। इस विरोध प्रदर्शन का वीडियो अब वायरल हो रहा है। विरोध प्रदर्शन करने वाले में हिजाब पहनी हुई छात्राएं भी शामिल हैं। ये छात्र छात्राएं लगातार Indonesia में अवैध Rohingya घुसपैठियों को लेकर आने वाले नावों का विरोध कर रहे हैं। अचेह राज्य में इन्होंने पिछले महीने भी प्रदर्शन किया था। इनका कहना है कि संयुक्त राष्ट्र के शरणार्थियों के लिए काम करने वाली एजेंसी उनके राष्ट्र के खिलाफ साजिश कर रही है। वहीं Rohingya घुसपैठियों की Indonesia में आवगत बीते कुछ महीनों में बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ रही है। ये लोग नावों में भर भर कर बांग्लादेश और म्यांमार से समुद्र के रास्ते Indonesia में घुसपैठ कर रहे हैं और वहां अवैध रूप से रह रहे हैं। स्थानीय जनता अब इन अवैध घुसपैठियों से त्रस्त हो गई। गौरतलब है कि Rohingya घुसपैठियों की बढ़ती संख्या के पीछे मानव तस्करों का भी हाथ माना जा रहा है। हाल ही में Indonesia के प्रधानमंत्री जोको विडोडो ने कहा था कि उनके देश में बढ़ती Rohingya मुसलमानों की संख्या के पीछे मानव तस्करी का हाथ है। वहीं Rohingya मुस्लिम मूल रूप से म्यांमार के हैं। ये म्यांमार की सरकार के खिलाफ लंबे समय से लड़ाई लड़ रहे हैं। Rohingya मुसलमानों की आतंकवादी गतिविधियों की वजह से म्यांमार की सेना इनके विरोधी कड़ी कार्रवाई कर रही है। इसके कारण से म्यांमार छोड़कर बांग्लादेश, भारत और अन्य देशों को भाग रहे हैं। जिस राज्य अचे में ये प्रदर्शन हो रहे हैं वहां की अंठानवे दशमलव पाँच प्रतिशत जनता मुस्लिम है और Rohingya भी मुस्लिम है।
हालांकि ये इस्लामी भाईचारा काम नहीं आ रहा है और यहाँ के समुद्री तट पर आने वाली घुसपैठी रोहिंग्यों की नौकरियों को यहाँ से निवासी वापस भेज रहे हैं और यहाँ की जमीन पर उतरने पर मारने पीटने की धमकी दे रहे हैं। कुछ वर्ष पहले तक यहाँ भी घुसपैठी रोहिंग्यों को शरण मिली थी, लेकिन इसके आचरण के चलते अब इनकी विरोध यहाँ भी माहौल बन चुका है। दरअसल जिन rohingya मुसलमानों को यहाँ शरण दी गई थी वो शरणार्थी कैंप से भागे हुए थे। कुछ से स्थानीय लोगों के साथ बदतमीजी भी की। Indonesia की सरकार ने भी इन rohingya घुसपैठियों की कोई मदद करने से इनकार कर दिया है। सरकार का कहना है कि इस घुसपैठी Indonesia के लोगों की अच्छाई का फायदा उठा रहे हैं। प्रधानमंत्री विडोडो का कहना है कि उनकी दयालुता के आधार कुछ लोग पैसे बना रहे हैं। जकार्ता पोस्ट ने संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी एजेंसी की एक रिपोर्ट का हवाला देते हुए बताया है कि पिछले महीने के दौरान करीबन 1200 से अधिक rohingya मुसलमान ने आश्रय प्राप्त करने में प्रवेश कर दिया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही तमाम जानकारी के लिए हमारा चैनल news1today जरूर सब्सक्राइब करें।